नमस्कार, मैं नीरज, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप जानने वाले हैं क्लास सिक्स हमारे अतीत इस इतिहास का ये CHAPTER CLASS SEVEN CHAPTER है। इससे पहले छः चैप्टर हो चुका है, इससे पहले वाले चैप्टर आपने नहीं देखा है तो चैनल के वीडियो सेक्शन में या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं अध्याय सेवन, अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध को त्याग दिया। रोशन के रुपए, जन्मदिन पर रोशन के दादाजी से कड़क नोट मिले। उसने उन्हें अपने हाथ में दबा रखा था। उसे एक नया सीडी खरीदने को बहुत मन था। पहले के ज़माने में सीडी चलता था, वही सीडी। लेकिन साथ ही वह बिल्कुल नए सड़क नोटों को, नए कड़क नोटों को बिल्कुल नए छू कर महसूस करना चाहती थी, यानी बिल्कुल नए कड़क नोटों को देखना और छू कर महसूस करना चाहती थी। तभी उसने पाया कि सभी नोटों में दाहिनी तरफ गांधी जी के मुस्कुराता हुआ चेहरा हुआ था, चेहरा बना हुआ था और बाईं तरफ छोटे छोटे शेर चित्रित थे। उसने सोचा, आखिर यहाँ शेर क्यों बने हुए हैं? एक एक बहुत बड़ा राज्य, एक साम्राज्य। हम जिन शेरों के चित्र रुपए पैसों पर देखते हैं उनका एक लंबा इतिहास है। उन्हें पत्थरों पर को काट कर बनाया गया और फिर उन्हें सारनाथ में एक विशाल स्तंभ पर स्थापित किया गया था। इस विषय में तुमने अध्याय छः में पढ़ा। इतिहास के महानतम राजाओं में से एक अशोक के निर्देश पर इसके जैसे कई स्तंभों और पत्थरों पर अभिलेख उत्कीर्ण किए गए, जिसके पहले कि हम यह जाने कि इन अभिलेखों में क्या लिखा है, यह समझने की कोशिश करें कि उनके राज्य को साम्राज्य क्यों कहा गया, क्यों कहा जाता है। अशोक जिस साम्राज्य पर शासन करते थे उसकी स्थापना उनके दादा चंद्रगुप्त मौर्य ने लगभग तेईस सौ वर्ष पहले की थी। चाणक्य या कौटिल्य नाम के एक बुद्धिमान व्यक्ति ने चंद्रगुप्त की सहायता की थी। चाणक्य के कई विचार हमें अर्थशास्त्र नाम की किताब में मिलते हैं। वंश, जब एक ही परिवार के कई सदस्य एक के बाद एक राजा बनते हैं तो उन्हें एक ही वंश का कहा जाता है। मौर्य वंश में तीन महत्वपूर्ण राजा हुए, चंद्रगुप्त, उसका बेटा बिंदुसार और बिंदुसार का बेटा, बिंदुसार का पुत्र अशोक, वही बेटा अशोक। साम्राज्य में बहुत से नगर थे। मानचित्र में उन्हें काले बिंदुओं से दिखाया गया है। इसमें साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र, उज्जैन और तक्षशिला जैसे नगर प्रमुख थे। तक्षशिला उत्तर पश्चिम और मध्य एशिया के लिए जाने जाने वाले आने जाने का मार्ग था। दूसरी तरफ उज्जैन उत्तरी भारत से दक्षिण भारत जाने वाले रास्ते में पड़ता था। शायद नगरों में व्यापारी, सरकार, सरकारी अधिकारी और शिल्पकार रहा करते थे। साम्राज्य के बहुत बड़े क्षेत्रों में किसान और पशुपालक के गांवों में बसे हुए थे। मध्य भारत जैसे इलाकों में ज़्यादातर हिस्सा जंगलों में भरा हुआ था। वहाँ पर लोग फल फूल का संग्रहण और जानवरों को शिकार करके जीवन चलाते थे।
साम्राज्य के अलग अलग इलाकों में लोग भिन्न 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 भाषाएँ बोलते थे। वे लोग शायद अलग अलग प्रकार का भोजन करते थे और वहाँ तक कि यहाँ तक कि अलग अलग किस्म के पोशाक भी पहनते थे। यहाँ पे जो चित्र देखिए, यहाँ पे तक्षशिला जो कि पाकिस्तान में पड़ता है, पाटलिपुत्र बिहार में पड़ता है और उज्जैन यहाँ पे देखेंगे जो कि गुजरात में पड़ता है। ये महानगर में से एक है। ये तीन महानगर है। यहाँ पे एक नोट्स देख लेते हैं। जिन जगहों पर अशोक अशोक के शिलालेख मिले हैं, उन्हें लाल बिंदुओं से दिखाया गया है। ये सारे इलाके साम्राज्य के भीतर थे। इन देशों के नाम बताओ जहाँ अशोक के अभिलेख मिले हैं। भारत के कौन से राज्य मौर्य साम्राज्य से बाहर थे, ये बताना है। यानी ये भारत के जितने भी थे, ये बाहर थे, मैप में देख सकते हैं आसानी से वीडियो को रोक कर। आगे देखेंगे, राज्य साम्राज्य से कैसे भिन्न है? यानी चूँकि साम्राज्य राज्यों से बड़े होते हैं और उनका रक्षा के लिए बड़ी सेनाओं की ज़रूरत होती है, इसलिए सम्राट को राज्य की तुलना में ज़्यादा संसाधनों की ज़रूरत होती है। इसी कारण उन्हें बड़ी संख्या में कर इकट्ठा करने वाले अधिकारियों की ज़रूरत होती है। साम्राज्य का प्रशासन, चूँकि मौर्य साम्राज्य बहुत बड़ा था, इसलिए अलग अलग हिस्सों पर अलग अलग ढंग के शासन किया जाता था। पाटलिपुत्र और उसके आसपास के इलाकों पर सम्राट का सीधा नियंत्रण था। इसका मतलब यह हुआ कि इस इलाके के गाँवों और शहरों के किसानों और पशुपालकों, शिल्पकारों और व्यापारियों से कर इकट्ठा करने के लिए राजा अधिकारियों की नियुक्ति करता था। जो राजा के आदेशों का उल्लंघन करते थे, अधिकारियों को उनके, उनको सजा भी दी जा, देते थे। इनमें से कई अधिकारियों को वेतन भी दिया जाता था। संदेशवाहक एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते थे और राजा राजा के जासूस अधिकारियों के कार्यकलाप पर नजर रखते थे। इन सब के ऊपर सम्राट था, जो राज परिवार एवं वरिष्ठ मंत्रियों की सहायता से सब पर सब पर नियंत्रण रखता था। मौर्य साम्राज्य के भीतर कई छोटे क्षेत्र या प्रांत थे। इन पर तक्षशिला या उज्जैन जैसे प्रांतीय राजधानियों से शासन किया जाता था। कुछ हद तक पाटलिपुत्र से इन क्षेत्रों पर नियंत्रण रखा जाता था और अक्सर राजकुमारों को वहां का राज्यपाल गवर्नर बनाकर भेजा जाता था। और अक्सर अक्सर राजकुमारों को वहां का राज्यपाल या गवर्नर बनाकर भेजा जाता था, लेकिन ऐसा लगता है कि इन जगहों पर स्थानीय परंपराओं और नियमों का ही माना जाता था।
प्रादेशिक केंद्रों के बीच विस्तृत क्षेत्र थे। इनके इलाके में मौर्य शासक सिर्फ़ मार्गों और नदियों पर नियंत्रण रखने की कोशिश करते थे, जो कि आवागमन के लिए महत्वपूर्ण थे। यहाँ से उन्हें जो भी संसाधन कर और भेंट के रूप में मिलते थे, इसे इकट्ठा किया जाता था। उदाहरण के लिए अर्थशास्त्र में यह लिखा है कि उत्तर पश्चिम कंबल के लिए और दक्षिण भारत सोने और किस कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। संभव है कि संसाधन नजराने नजराने के रूप में इकट्ठे किए जाते थे। नजराना जहाँ तक, जहाँ कर नियमित ढंग से इकट्ठे किए जाते थे, वही नजराना अनियमित रूप से जब भी संभव हो इकट्ठा किया जाता था। ऐसे नजराने विविध पदार्थों के रूप में प्रायः ऐसे लोगों से लिए जाते थे जो स्वेच्छा से इसे देते थे। राजधानी में सम्राट। मेगास्थनीज चंद्रगुप्त के दरबार में पश्चिम एशियाई के यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। मेगास्थनीज ने जो कुछ देखा उसका विवरण दिया। यहाँ हम उसके विवरण का एक अंश दे रहे हैं। सम्राट के जनता के सामने आने के अवसर पर शोभा यात्रा के रूप में जश्न मनाया जाता है। उन्हें एक सोने की पलकी में ले जाया जाता है। उनके अंगरक्षक सोने के और चांदी से अलंकृत हाथियों पर सवार रहते हैं। कुछ अंगरक्षक पैरों को लेकर चलते थे, चलते हैं। पैरों को लेकर चलते हैं। इन पैरों का पर, प्रशिक्षित तोते पर, तोते का एक झुंड रहता है जो सम्राट के सिर के चारों तरफ़ चक्कर लगाता रहता है। चार राजा साम्राज्य हाथी हाथिबंद महिलाओं से घिरे होते हैं। वे हमेशा इस बात से डरे रहते हैं कि कहीं कोई इनकी हत्या करने की कोशिश न करे। उनके खाना खाने के पहले खास नौकर उस खाने को चखते हैं। वे लगातार दो रात एक ही कमरे में नहीं सोते थे। और पाटलिपुत्र आधुनिक पटना के बारे में यह एक विशाल और खूबसूरत नगर है। यह एक विशाल प्राचीर से घिरा है घिरा है, जिसमें 570 बुर्ज और चौंसठ द्वार हैं। दो और तीन मंजिल वाले घर लकड़ी और कच्ची ईंटों से बने हैं। राजा का महल भी काठ से बना है, जिसे पत्थर की नक्काशी से अलंकृत किया गया है। यह चारों तरफ़ से उद्यानों और चिड़ियाओं के लिए बने बसेरों से घिरा है। राजा द्वारा खाना खाने के पहले खास नौकर उस खाने को क्यों चखते थे? पाटलिपुत्र मोहनजोदड़ो से किस तरह से भिन्न है था? संकेत अध्याय तीन को देखो। और अंत में जंगल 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 वाले इलाके आते थे। वहाँ रहने वाले लोग काफ़ी हद तक स्वतंत्र थे। उनसे यह उम्मीद की जाती थी कि वे मौर्य पदाधिकारियों को हाथी, लकड़ी, मधु और मोम जैसी चीज़ें लाकर दें। अशोक एक अनोखा सम्राट।
अशोक मौर्य वंश के सबसे प्रसिद्ध शासक थे। वह ऐसे पहले शासक थे जिन्होंने अभिलेखों द्वारा जनता तक अपने संदेश पहुँचाने की कोशिश की। अशोक के ज़्यादातर अभिलेख प्राकृतिक भाषा और ब्राह्मी लिपि में है। कलिंग युद्ध का वर्णन करता हुआ अशोक का अभिलेख। अपने एक अभिलेख में अशोक ने यह बात कही, राजा बनने के आठ साल बाद मैंने कलिंग विजय की। लगभग डेढ़ लाख लोग बंदी बना लिए गए। एक लाख से ज़्यादा, एक लाख से भी ज़्यादा लोग मारे गए। इससे मुझे अपार दुख हुआ। क्यों? जब किसी स्वतंत्र देश को जीता जाता है तो लाखों लोग मारे जाते हैं और बहुत सारे बंदी बनाए जाते हैं। इसमें ब्राह्मण और श्रवण भी मारे जाते हैं। जो लोग अपने सगे संबंधी और मित्रों को बहुत प्यार करते हैं तथा दासों और मित्रों के प्रति दयावान होते हैं, वे भी युद्ध में या तो मारे जाते हैं या अपने प्रियजनों को खो देते हैं। इसलिए मुझे पश्चाताप हो रहा है। अब मैंने धम्म पालन करने एवं दूसरों को इसकी शिक्षा देने का निश्चय किया है। मैं मानता हूँ कि धम्म के माध्यम से लोगों का दिल जीतना बलपूर्वक विजय पाने से ज़्यादा अच्छा है। मैं यह अभिलेख भविष्य के लिए एक संदेश के रूप में इसलिए उत्कीर्ण कर रहा हूँ कि मेरे बाद मेरे बेटे और पोते भी युद्ध न करें। इसके बदले उन्हें यह सोचना चाहिए कि धर्म को कैसे बढ़ाया जाए। कलिंग की लड़ाई से युद्ध को लेकर अशोक के विचारों में कैसे परिवर्तन हुआ। धर्म संस्कृत शब्द और धर्म का प्राकृत रूप है। आगे देखेंगे अशोक का कलिंग युद्ध। कलिंग तटवर्ती उड़ीसा का प्राचीन नाम है। मानचित्र पाँच पृष्ठ संख्या अड़सठ देखो। अशोक ने कलिंग को जीतने के लिए एक युद्ध लड़ा, लेकिन युद्ध जनित हिंसा और खून खराब देखकर उन्हें युद्ध से विस्तीर्णा हो गई। उन्होंने निर्णय लिया कि भविष्य में कभी युद्ध नहीं करेंगे। ये उत्कृष्ट पॉलिश वाले पत्थर की इस मूर्ति को देखो और यह बिहार के रामपुरवा में मिले एक मौर्यकालीन स्तंभ का हिस्सा है। अभी इसे राष्ट्रपति भवन में रखा गया है। यह उस समय की मूर्तिकला का एक नमूना है, यानी इस नमूने को देख सकते हैं जो कि अभी राष्ट्रपति भवन में रखा गया है। यह बिहार में मिला हुआ ये है। आगे देखेंगे अशोक का धम्म क्या था। अशोक के धम्म में किसी देवता की पूजा अथवा किसी कर्मकांड की आवश्यकता नहीं थी। उन्हें लगता था कि जैसा पिता अपने बच्चों को अच्छे व्यवहार की शिक्षा देते हैं, वैसे ही यह उनका कर्तव्य था कि अपने प्रजा को निर्देश दे। वे बुद्ध के उपदेशों से भी प्रेरित थे।
प्रेरित हुए थे, प्रेरित थे नहीं, प्रेरित हुए थे। ऐसी कई समस्याएँ थी जिनके लिए उनमें संवेदना थी। उन्हें साम्राज्य में अलग अलग धर्मों को मानने वाले लोग थे और इससे कई बार टकराव पैदा हो जाता था। जानवरों की बलि चढ़ाई जाती थी, दासों और नौकरों के साथ क्रूर व्यवहार किया जाता था। इसके अलावा परिवार में वे पड़ोसियों के बीच भी झगड़ते होते थे, होते रहते थे। अशोक ने यह महसूस किया कि इन समस्याओं का निदान उनका कर्तव्य है कि इसलिए उन्होंने धम्म महामत नाम के अधिकारियों की नियुक्ति की, जो जगह जगह जाकर धर्म की शिक्षा देते थे। इसके अतिरिक्त अशोक ने अपने संदेश कई स्थानों पर शिलालेखों शिलालेखों और इसके अतिरिक्त अशोक ने अपने संदेश कई स्थानों पर शिलालेखों और स्तंभों पर खुदवा दिए। अधिकारियों को यह निर्देश दिया गया कि वे राजा के संदेश को उन लोगों को पढ़कर सुनाए जो खुद पर खुद पढ़ नहीं सकते थे। अशोक ने धर्म के विचारों को प्रसारित करने के लिए सीरिया, मिस्र, ग्रीस तथा श्रीलंका में भी दूत भेजे। पृष्ठ संख्या अड़सठ सतहत्तर पर दिए गए मानचित्र छः में इन क्षेत्रों को पहचानने का प्रयास करें। उन्होंने सड़कें बनाई, कुएँ खुदवाए और विश्राम गृह विश्राम गृह बनवाए। इसके अतिरिक्त उन, उन्होंने मनुष्य व जानवरों को चिकित्सा की भी व्यवस्था की। अपनी प्रजा के लिए अशोक के संदेश। लोग विभिन्न अवसरों पर अनुष्ठान करते हैं। उदाहरण के लिए जब वे बीमार होते हैं, जब उनके बच्चों का विवाह होता है, बच्चों के जन्म और जब यात्रा शुरू करते हैं, तब वे तरह तरह के अनुष्ठान करते हैं। ये कर्मकांड किसी काम के नहीं हैं। इस, इसके बदले यदि लोग दूसरे रीतियों को माने तो यह ज़्यादा फल, फलदायी होगी। ये अन्य प्रकार की रीतियाँ क्या है? ये है अपने दासों और नौकरों के साथ अच्छा व्यवहार करना, बड़ों को आदर करना, सभी जीवों को दया करना और ब्राह्मणों तथा श्रम श्रमणों को दान देना। अपने धर्म की प्रशंसा या दूसरे के धर्म की निंदा करना दोनों ही बातें गलत है। हर किसी को दूसरे धर्म का आदर करना चाहिए। यदि कोई अपने धर्म के बढ़ाई और दूसरे धर्म की बुराई करता है तो वह वास्तव में अपने धर्म से ज़्यादा नुकसान पहुँचा रहा है, यानी अपने धर्म के ही नुकसान पहुँचा रहा है। इसलिए हर किसी को दूसरे के धर्म के प्रमुख विश्व विश्वासों को समझने की कोशिश करते हुए उसका आदर करना चाहिए। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है, उसके धर्मादेश आज भी हमसे एक ऐसी भाषा में बात करते हैं जिन्हें हम समझ सकते हैं और जिनसे हम बहुत कुछ सीख सकते हैं।
अशोक ने धर्म के विचारों को दूर दूर तक फैलाने के लिए उन बातों को बताया है जो उस, जो आपके अनुसार आज भी प्रासंगिक है। अशोक के संदेश के उन हिस्सों को बताओ जो आज भी प्रासंगिक है। यहाँ पे एक लिपि लिखी गई है जो कि ब्राह्मी लिपि है। आधुनिक भारत की ज़्यादातर लिपियों पिछले सैकड़ों वर्षों में ब्राह्मी लिपि में उत्पन्न हुई। यह आप अ अक्षर और अलग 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 भाषा की लिपियों में देख सकते हैं, यानी इस तरह से देख सकते हैं। इसका मतलब आरंभिक ब्राह्मी, अ के मतलब देवनागरी, हिंदी और इसका मतलब बंगला और मलयालम और तमिल, इस तरह से भाषा ब्राह्मी लिपि में छापा हुआ था। आगे देखेंगे अन्यंत्र। मौर्य साम्राज्य के उभरने से थोड़ा पहले, लगभग 24 वर्ष पहले, 2400 वर्ष पहले चीन में सम्राटों ने चीन की दीवार निर्माण शुरू किया। इसे बनाने का उद्देश्य उत्तरी सीमा के पशुपालक लोगों से रक्षा करना था। अगले 2000 वर्षों तक इस दीवारों का निर्माण कार्य चलता रहा, क्योंकि साम्राज्य की सीमाएँ बढ़ती चल बढ़ती रही। यह दीवार लगभग 6400 किलोमीटर लंबी है तथा पत्थर और ईंट से बनी है। इसकी ऊपर सतह सड़क जैसी चौड़ी है। इस दीवार को बनाने के लिए हजारों लोगों का काम करना पड़ा। हर 100-200 मीटर की दूरी पर इस पर निगरानी के लिए बुर्ज बनी हुई है। यानी इस तरह से यहाँ पे ये चीन की दीवार बना हुआ था ईंटों और पत्थरों से। आगे देखेंगे पड़ोसी देशों में के प्रति अशोक का रवैया चीनी सम्राट के रवैये से कैसे भिन्न था, आपको बताना है। कल्पना करो तुम कलिंग में रहते हो और तुम्हें माँ बाप का को युद्ध में काफ़ी दुख उठाने पड़े हैं। अभी अभी अशोक के दूत धर्म के नए विचारों को लेकर आए हैं। आप अपने माता पिता को और संदेशवाहकों के बीच बातचीत का वर्णन करो। यहाँ पे उपयोगी शब्द है साम्राज्य, राजधानी, अधिकारी, संदेशवाहक, प्रांत और धर्म। यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है, आप इसे वीडियो रोककर क्वेश्चन को कर लेना है। कुछ महत्वपूर्ण तिथि देखेंगे तो मौर्य साम्राज्य की शुरुआत तेईस सौ साल पहले हुई थी। यहाँ पे एक मैप है, इसे देख सकते हैं वीडियो को रोककर। यहाँ पे हम छोटा भी कर देते हैं, इस तरह से आप देख सकते हैं। मैप को टोटल जानकारी ले सकते हैं कहाँ से कहाँ तक। यहाँ पे भारत, तिब्बत, चीन, यहाँ पे सिनकियांग, मंगोलिया, इस तरह से आप मैप को देख सकते हैं। एशिया का ये मैप है।
यहाँ पे कुछ क्वेश्चन था, उसके बाद यहाँ पे इसके बारे में ये रेड लाइन में जो दिए गए ये मार्ग चीनी शासकों के नियंत्रण के थे और जो ग्रीन लाइन में दिए गए हैं ये मार्ग कुषाणों के लिए नियंत्रण में थे और ये महत्वपूर्ण समुद्री मार्ग थे जो येलो लाइन में है और जो रेड लाइन में है ये मार्ग ईरान फारस के शासकों के नियंत्रण में था और ये लाइन इन मार्गों के रोमन शासकों का नियंत्रण में था उस समय। आगे यहाँ पे इस मैप के बारे में दिया गया है, इसको जानकारी देखेंगे तो चीनी, भारत, ईरानी, अरबी, यूनानी तथा रोमन व्यापारियों ने इस आदान प्रदान में भाग लिया और दक्षिण भारत के पतन, काली मिर्च तथा अन्य मसालों के निर्यात के दृष्टि से महत्वपूर्ण थे। मानचित्र में पोडुका दक्षिण भारत में ढूंढो और अम, अरिकमेडु का यह रोमन नाम था। The Times Atlas of World History, छपा Geoffrey Barke Hammond Inc, New Jersey, उन्नीस सौ छियासी, पृष्ठ संख्या सत्तर से इकहत्तर पर आधारित है। आगे की बात देखेंगे तो लगभग 2200 वर्ष पहले मौर्य साम्राज्य का पतन हो गया। इसके स्थान पर साथ ही अन्य जगहों पर भी कई नए राज्यों राज्यों का उदय हुआ। पश्चिमोत्तर में तथा उत्तर भारत के कुछ राज्यों में करीब 100 सालों तक हिंदी हिंदी यवन राजाओं का शासन रहा। इसके बाद पश्चिमोत्तर, उत्तर तथा पश्चिम भारत, पश्चिमी भारत पर शक नामक मध्य एशियाई लोगों का शासन स्थापित हुआ। इसमें से कुछ राज्य लगभग 500 वर्षों तक टिके रहे टिके रहे जब तक कि शक शासकों को गुप्त शासकों के से पराजय नहीं मिल गई। अध्याय दस शकों के बाद कुषाणों लगभग दो हजार वर्ष पहले का शासन स्थापित हुआ। अध्याय नौ में तुम कुषाणों के बारे में और अधिक जानोगे। यहाँ पे हिंदू युवन सिक्का है और यहाँ पे कुषाण सिक्का है। यहाँ पे मैप में देख सकते हैं, यानी फिगर में देख सकते हैं। उत्तर तथा मध्य भारत के कुछ इलाकों में मौर्य सेना नायक पुष्यमित्र शुंग ने एक राज्य की एक राज्य की स्थापना की और शुंगों के बाद कन्नौज तथा कुछ और वंशों का शासन तब तक चला जब तक लगभग सत्रह सौ वर्ष पहले गुप्त साम्राज्य की स्थापना हुई। हमने देखा कि पश्चिम भारत के कुछ हिस्सों पर शकों का शासन था। यहाँ पश्चिम भारत तथा मध्य भारत का शासन कर रहे सातवाहन शासकों के साथ इसके कई युद्ध हुए। लगभग इक्कीस सौ साल पहले स्थापित सातवाहन राज्य लगभग चार सौ साल सालों तक टिका रहा। लगभग सत्रह सौ वर्ष पहले मध्य तथा पश्चिम भारत में वाकाटक वंश का शासन स्थापित हुआ। यहाँ पे देखेंगे शक का सिक्का था और सातवाहन का सिक्का था।
दक्षिण भारत में 2200 से 1800 साल पहले पूर्व के बीच चिलो, चोलो, चेरो और पांड्यों के, पांड्यों ने शासन किया। लगभग 1500 साल पहले पल्लवों और चालुक्यों के दो बड़े राज्यों को की स्थापना हुई। इसके अलावा और भी कई राज्यों और राजा थे। इनके बारे में हमें उनके सिक्कों और पांडुलिपियों तथा पुस्तकों से पता चलता है। इन सब के साथ साथ अनेक ऐसे परिवर्तन भी हो रहे थे जिनमें सामान्य स्त्री पुरुष और महत्वपूर्ण योगदान था। इसमें कृषि का प्रसार, नए शहरों का विकास और उद्योग तथा व्यापार में प्रगति थी। व्यापारियों ने एक तरफ जहां उप महाद्वीप के अंदर तथा बाहर जमीन के रास्ते को खोज की, वही पश्चिम एशिया, पूर्वी अफ्रीका तथा दक्षिण पूर्वी एशिया मानचित्र छः देखो के समुद्री रास्ते भी खुले। मंदिरों, स्तूपों तथा अन्य इमारतों का निर्माण हुआ, किताबें लिखी गई, साथ ही वैज्ञानिक खोज की भी हुई। ये सारी बातें साथ साथ हो रही थी। इसी पुस्तक के बाकी हिस्सों को पढ़ते हुए तुम इन बातों को ध्यान में रखना। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो यहीं पे समाप्त होता है, ये चैप्टर ख़त्म हो गया। इससे आगे वाले, आगे आने वाले वीडियो में आगे का चैप्टर आपको कंप्लीट करा दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.